नमस्कार, pmc hindi के Doctor Se Pucho प्रोग्राम में आज मैं DrSRanjan आपका स्वागत करता हूं। यहां पर हम सीखते हैं स्वास्थ्य के आध्यात्मिक डायमेंशन को, स्पिरिचुअल अप्रोच टू हेल्थ। ध्यान, ध्यान में जो हमारे भीतर जो ऊर्जा उतरती है वो ऊर्जा, चक्रों पर काम करना, नाड़ियों पर काम करना, एक्यूप्रेशर पॉइंट, मुद्राज, कलर थेरेपी और अपने सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग कैसे करना, उसके माध्यम से घर बैठे सेल्फ हीलिंग के तरीके। सोमवार और शुक्रवार सप्ताह में दो दिन शाम में पाँच बजे हमारा प्रोग्राम आता है। आप अपने सवाल यहाँ पर व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। शुक्रवार के दिन हम सवाल जवाब लेते हैं आपका। तो अब हम ऐसा भी शुरू कर रहे हैं कि आप अपने सवाल डायरेक्ट लाइव पूछ सकते हैं। तो जो आपके सवाल आए हुए हैं पहले हम उनको ले लेंगे और उसके बाद आपके सवाल लाइव भी आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। जब भी आप अपना सवाल पूछें या लिखकर भेजें, उसमें अपने उम्र और जेंडर स्पेसिफिक जरूर मेंशन करें। उम्र का बहुत प्रभाव पड़ता है। और अपने सवाल कंसाइज रखें, मेन बातें लिखें। तो हमारे पास सवाल बहुत सारे आ रहे हैं तो हमें आसानी रहेगी अगर आपके सवाल कंसाइज हैं, जो मेन पॉइंट है, टू दी पॉइंट अगर आपने सवाल पूछा है तो। अगर आपको कोई स्वास्थ्य समस्या नहीं भी है तो भी हमारा प्रोग्राम देखें ताकि आप भविष्य में आने वाली स्वास्थ्य समस्याओं से अपने आप को बचा सकें। हमारी फिलॉसफी है, अगर आप अपना केयर करते हैं, अगर आपके भीतर सेल्फ लव है, एनर्जी को समझते हैं, तो आप अपने आप को ईजिली हैप्पी और हेल्दी रख सकते हैं। तो आपके बहुत सारे सवाल हमारे पास आए हुए हैं, तो आपके सवालों को बारी-बारी से यहाँ पर हम लेंगे। मेरे साथ हमारे टीम मेंबर जुड़ी हुई हैं रेनू जी, आपके सवालों को एक एक करके पढ़ेंगी और फिर हम उनको यहाँ देखेंगे।
नमस्कार सर। सर एक ध्यानी पुरुष का क्वेश्चन है जिनकी एज 84 है। उनके बेटे ने क्वेश्चन किया है कि जो उनके पिताजी हैं वो तीन से चार महीने में बेड पे रह के आ चुके हैं, हॉस्पिटल का नाम भी है, ठीक है सर। उनको बीपी भी है, diabetes भी है और ब्रेन स्ट्रोक की भी प्रॉब्लम है।
माली स्थिति को देखकर उनको नहीं लगता वो ठीक हो जाएंगे, पर वो अपने थॉट पैटर्न से अपने आप को विश्वास दिलाने के लिए ठीक हो जाएंगे। वो कह रहे हैं कि मैं और इसको कैसे ठीक कर सकता हूँ।
हाँ, आपके सवाल को मैं भी देख लेता हूं, तो आपके सवाल मुझे पता है। देखिए, जो जिन्होंने सवाल पूछा है अपने पिताजी के बारे में, पहले तो मैं उनकी उनके पॉजिटिव माइंडसेट की दाद देता हूं कि आपने उम्मीद जलाए रखी है। देखिए, जिंदगी में सबसे बड़ी शक्ति होती है होप, उम्मीद कि हाँ मैं ठीक हो सकता हूं, मैं अपने आप को ठीक कर सकता हूं। तो ये उम्मीद पिताजी के अंदर आपको जगानी है और इस उम्मीद को जगाने के लिए आप अपने उन परिवार मेंबर्स का या वैसे लोगों का का हेल्प ले सकते हैं जिनकी बातों को वो रिस्पेक्ट करते हैं या मानते हैं। जब अच्छा मूड में, जब वो अच्छी एनर्जी में होते हैं, देखिए सुबह से शाम में भी हमारी अलग अलग एनर्जी थोड़ी बदलती रहती है। कुछ लोग सुबह में ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं, कुछ लोग दोपहर में या शाम में नॉर्मल फील करते हैं। तो जब अच्छे मूड में है तब उनसे पॉजिटिव पॉजिटिविटी की बातें करनी है और अपने माइंडसेट को पीसफुल जॉयफुल बनाने के लिए, खुशी बढ़ाने के लिए हमारा जो हार्ट ऑर्गन है वो हेल्दी रहना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारे हाथ में एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, जिसका मैं अभी आपको चित्र दिखाता हूं, एच टी सेवन हमारी कलाई पर। ये H T seven acupressure point आपको करना है। ये H T seven acupressure point करने से, मतलब इसको अगर, अगर, अगर हम रेगुलर मसाज करें तो इससे यह होगा कि आप उनके भीतर, उनका जब हृदय जब मजबूत होता है तो वो उनके भीतर उम्मीद की किरण बढ़ेगी। यहां पर हम मल्टीपल अप्रोच लेते हैं, कई डायरेक्शन से काम करते हैं। तो मैं पहले आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में बता रहा हूं कि हाँ, दोनों हाथों में हृदय हमारी बाईं तरफ है, लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड में एक्यूप्रेशर पॉइंट को आपको ज़्यादा करना है, लेकिन दोनों तरफ कर सकते हैं। इस H T seven acupressure point को आप दो दो मिनट के लिए दिन में तीन से पांच बार दबाएं और दबाने के बाद वहां पर लाल रंग लगा के रखें। और जो लाल रंग लगाना है वो शाम में गुनगुने पानी से या नॉर्मल पानी से उसको पोंछ कर हटा लेना है, ताकि आप अगले दिन बिल्कुल फ्रेश लगाएं। अगर वो मिटा नहीं है और उसके ऊपर आप कर रहे हैं तो वो ज़्यादा इफेक्ट उतना अच्छा नहीं होता। पूरी तरह से मिट जाए और फिर लगाएं तो वो ज़्यादा अच्छा है। H T seven acupressure point regular करने से हार्ट की एनर्जी जब बढ़ेगी तो उनका डिप्रेशन ठीक होना लग जाएगा, उनके भीतर होप जगेगा जैसा आपके भीतर होप है। प्लस आप जब ध्यान में बैठते हैं अपने ध्यान के अंत में, जब आपका ध्यान एक घंटे का ध्यान मान लीजिएगा आप बैठते हैं, अपने ध्यान के अंत में आपको अपने हृदय चक्र से अपने पिताजी को ये वाइब्रेशन देनी है कि आप ठीक हो सकते हैं, आप ध्यान का सहारा लें, आप सकारात्मक रहें। जो बातें आप फिजिकली बोलते हैं वही बातें आपको मानसिक रूप से बोलनी है ध्यान के अंत में, जब आप ध्यान से बाहर आ चुके हैं उसके तुरंत बाद अपने हृदय चक्र, हार्ट चक्रा पे फोकस रखते हुए। देखिए हार्ट चक्रा जो है वो लव का, प्रेम का केंद्र है। तो यहां से जब हम तरंगे देते हैं तो वो दूसरे के अंदर आसानी से चली जाती है। तो S T seven acupressure point करें, उनको अपने हृदय से मैसेज दें, जिसको हार्ट कोहेरेंस कहा जाता है। और अगर आपने स्ट्रोक की प्रॉब्लम बताई तो ब्रेन स्ट्रोक या पारालिसिस का केस अगर है तो इसमें पैर में सूर्य नाड़ी का एक्टिव रहना हेल्पफुल है, जरूरी है। तो अगर आप उनको धूप दिखा सकते हैं, सनलाइट, तो उसकी व्यवस्था करें कि वो आधे घंटे से एक घंटे की सनलाइट ले सकें। और उनके पैर की दसों उंगलियों के टिप्स पर ग्रीन कलर और रेड कलर अल्टरनेट डे पर, एक दिन ग्रीन कलर हरा रंग और एक दिन लाल रंग, मुख्यतः तो लाल रंग काम आएगा लेकिन थोड़ा शुरुआत में हरा रंग भी हेल्पफुल हो सकता है। सभी उंगलियों के टिप्स पर, जैसे मैं अगर आपको जो हाथ और पैर में उंगली के टिप्स हैं उन पे आपको हरा रंग या लाल रंग लगाना है। टिप्स ऑफ द टोज, पैरों की उंगलियां के टिप्स पर लाल रंग का गोला। जो कलर थेरेपी है वो मुख्यतः दिन में काम करती है, तो दिन में इसका प्रयोग करेंगे। रात में कलर थेरेपी इफेक्टिव बहुत कम होती है, नहीं के बराबर होती है। तो, तो आप टिप्स पर ग्रीन कलर और red colour alternate alternate day पर लगाएंगे तो इससे फायदा थोड़ा होगा। हम अगले सवाल पे चलते हैं रेणु जी।
सर, फिशर की प्रॉब्लम, जैसे कि ध्यानी स्त्री ने अपने पति के लिए पूछा है, उनकी एज 45 है, तो वो फिशर की प्रॉब्लम थ्रू दी meditation कैसे ठीक कर सकते हैं?
बहुत अच्छा सवाल है। meditation से हर एक समस्याओं को हम सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, जो फिशर है और जो भी ऐसा एनल कनाल का जो जो प्रॉब्लम होती है, इसके जब हम साइकोसोमेटिक मानसिक कारण पर जाएं तो इसका कारण है पास्ट हर्ट, पुराना धोखा, पुरानी तकलीफ, पुरानी बातों, किसी पुरानी बातों से बहुत परेशान होते हुए कोई धोखा मिला, कोई कहीं पर इज्जत नहीं मिली, तो किसी बात से बहुत ज़्यादा वो परेशान है। तो यहाँ पर आपको आराम से बैठकर अगर वो ध्यान में आ चुके हैं तो बहुत अच्छी बात, नहीं तो ध्यान में लाने की कोशिश, उनको कोशिश करें ध्यान में, और आराम से बात करते हुए इन बातों को समझना कि पुरानी बातों को, खासकर पुराने किसी हर्ट को लेट गो करना, डिसॉल्व करना। देखिए, हमारे मन का ये स्वभाव होता है कि जो पुरानी समस्याएं होती है, पुराना हर्ट होता है, उसको ना हम बैठे-बैठे बस सोचते रहते हैं। वो घटना चली गई, गुजर गई, वो इंसान लाइफ से चला गया, फिर भी हम उसको सोचते रहते हैं और अपने आप को विक्टिम मानते हैं कि मेरी ज़िंदगी ठीक नहीं रही, मेरी किस्मत ठीक नहीं रही, मुझे इस पर्सन ने धोखा दिया, मुझे इस पर्सन ने बोलकर साथ नहीं निभाया, कई ढंग से हो सकते हैं। तो यहाँ पर माफ करना और लेट गो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉरगिवनेस और लेट गो एक्टिवली अगर पर्सन की याद होगी, जो कि मुख्य अधिक संभावना है कि याद होगा ही, जिस पर्सन को तकलीफ होती है उसको उससे पूछा जाए किस पर्सन से सबसे ज़्यादा परेशानी है आपको, वो याद आ जाएगा। उस पर्सन को माफ करना है। देखिए, गलती होती है अलग-अलग लोगों से, अलग-अलग इंसान से, अगर हमने उसे याद रखा हुआ है तो वो पर्सन को याद हो ना हो, हम खुद से खुद को तकलीफ दिए जा रहे हैं। तो माफ करना है, लेट गो करना है। और यहां पर जो एक्यूप्रेशर पॉइंट इससे रिलेटेड है, फॉरगिवनेस के लिए भी एक्यूप्रेशर पॉइंट है, मतलब ऐसा एक्यूप्रेशर पॉइंट जिसको मसाज करने से फॉरगिवनेस करने में आसानी हो जाएगी। अगर मेल है जिनको फिशर की प्रॉब्लम है, तो बाएं हाथ में, बाएं हाथ में एल यू सेवन और पी सी सिक्स, ये दो पॉइंट मेनली एल यू सेवन, इस पर काम करना है। एल यू सेवन का इमेज मैं आपको अच्छे से अभी दिखाता हूं। L U seven stands for lung seven, lung meridian, फेफड़े की मेरिडियन का सातवां एक्यूप्रेशर पॉइंट। ये एल यू एक्यूप्रेशर पॉइंट बहुत काम का है, कई सारे हेल्थ कंडीशन में काम आता है। अभी हम फॉरगिवनेस से रिलेटेड मामलों पर हम समझ रहे हैं। जो आपको चित्र दिख रहा है ये दाहिने हाथ का है, लेकिन मेल पर्सन को, पुरुष को बाएं हाथ में ये करना है। इस L U seven acupressure point को दबाते हुए फॉरगिवनेस का अफर्मेशन बोलना है मन ही मन में कि मैं माफ करता हूं। जो पर्सन है उस पर्सन को याद करके उस पर्सन को मैं माफ करता हूं, मैं लेट गो करता हूं, उस पर्सन की बातों को छोड़ देता हूं। जब हम छोड़ेंगे तो हल्के हो जाएंगे, दिल हल्का हो जाएगा। और जब पुरानी बातें जब जाएंगी तो फिर फिर से ठीक हो सकता है। ये पुरानी बातों को छोड़ने के लिए है। और इसके अलावा फिर हम एक्चुअल में भी उसके लिए काम करते हैं तो पैर में के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट, मैं के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको दिखा देता हूं, उस पर भी आपको काम करना है। के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट में आपको स्पष्ट हो गया होगा कि किडनी का सातवां एक्यूप्रेशर पॉइंट है के सेवन। तो ये इस पर हमें काम करना है। मैं आपको अभी चित्र दिखा रहा हूं, पैर के एंकल से थोड़ा सा ऊपर होता है। जो जो एक्यूप्रेशर पॉइंट आ रहे हैं इसमें से सभी बहुत वर्सेटाइल, बहुत पॉइंट है। तो आप चित्र को देखें, लोकेशन को देखें, यह कई सारे अलग अलग कंडीशन में काम आता है। एंकल जो टखने का ज्वाइंट है उससे दो अंगुल ऊपर होता है और बोन जो है यहाँ पर जो यहाँ जो हड्डी होती है उससे हल्का सा पीछे। तो ये के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट है, इस पर आपको काम करना है, इससे ठीक हो जाएगा फिसर। हम अगले सवाल पे बढ़ते हैं रेनू जी।
30 साल की ध्यानी स्त्री हैं, जिनकी शादी को 6 साल हो चुके हैं। 3 साल पहले उनका मिसकैरेज हो गया, वो बेबी प्लान करना चाह रही है पर उनका उसमें सफल नहीं हो पा रही, तो आप इसके लिए बताएं।
देखिए यहाँ पे यह बात समझनी है, कर्मों का हिसाब किताब भी थोड़ा समझना, कर्मों के सिद्धांत को। pmc hindi पर जल्दी ही सीरीज आ रही है, कर्म, लॉ ऑफ कर्मा और हेल्थ का आपस में कनेक्शन। कर्मों के सिद्धांत को थोड़ा समझें। और अगर कोई पास्ट लाइफ में, पूर्व जन्मों में हमारे बहुत सारे health condition, chronic health condition, disturbing health condition का कनेक्शन कर्म, पूर्व जन्म के कर्मों से भी होता है। तो अगर अपने meditation में या सोने से पहले आप ऐसा पूछ सकते हैं कि क्या कोई पूर्व जन्म के कर्म ऐसे हैं जिसका कनेक्शन मेरे हेल्थ कंडीशन से है, मेरे मिसकैरेज से है। मिसकैरेज के अलावा किसी भी हेल्थ कंडीशन में आप पूछ सकते हैं। तो अगर आपके पास हिम्मत है अपने पुराने चिट्ठों को खोलने की, अगर आपकी मानसिक तैयारी है कि अगर कोई डिस्टर्बिंग पहलू अगर आपके सामने खुलता है तो भी आप उसको समझ सकें और उसको बैलेंस करने के लिए तैयार हैं, माफ़ी मांगने के लिए। मुख्य रूप से पुराने कर्मों को बैलेंस करने के लिए माफ़ी मांगना होता है।
तो अगर तैयार हैं तो वो चिट्ठा खुलने लग जाएगा। अपने ध्यान में आप पूछें, क्या मेरे, मेरी जो स्वास्थ्य समस्या है, ये जो मिसकैरेज है, क्या इसका कोई कर्मा से कनेक्शन है? अगर आप सवाल पूछकर सो, सोने से पहले या ध्यान से पहले आप ऐसा करेंगे तो आपको जवाब आ सकता है। जवाब आ जाए तो अकॉर्डिंगली आपको माफ़ी मांगना है और कर्मों को बैलेंस करना है। एक्यूप्रेशर पॉइंट पर मैं आऊं तो एक्यूप्रेशर पॉइंट में हमारे हाथ में L U eight acupressure point है, L U eight, L U seven के जस्ट बाद एल यू से मैं आपको चित्र दिखाता हूं। इस L U eight acupressure point पर आपको काम करना है। ये L U eight acupressure point आप दिन में धीरे धीरे दो बार, तीन से पांच बार आपको दबाना है। लंग मेरिडियन का आठवां पॉइंट अपनी कलाई पर अंगूठे की लाइन में आप इस एक्यूप्रेशर पॉइंट को समझ लें। एल यू नाइन जो है वो कोहनी पर अंगूठे के तुरंत नीचे है और उससे आधा इंच नीचे ये L U eight acupressure point है। अपने दाहिने हाथ में ज्यादा और दोनों हाथ में इस L U eight acupressure point का मसाज किया करें। स्प्लीन ऑर्गन हमारा जो होता है वो हेल्दी होना चाहिए तो फिर होल्ड करने की कैपेसिटी आती है, रहती है। मिसकैरेज मतलब होल्डिंग कैपेसिटी बॉडी में नहीं है, तो ये L U eight acupressure point करने से स्प्लीन मजबूत होगा और इससे आपको हेल्प हो सकती है।
सर, एक 58 ईयर ओल्ड ध्यानी स्त्री हैं जो SLE की पेशेंट भी हैं और वो सफर कर रही हैं अब माउथ अल्सर से, तो इसके बारे में बताएं।
एल ई की पेशेंट, सॉरी वो समझ में नहीं आया।
SLE।
अच्छा, systematic lupus erythematosus autoimmune disorder, okay. देखिए Autoimmune disorder ना, इसका दुनिया में ये बहुत इसका नंबर बढ़ रहा है, बहुत एक इंटरेस्टिंग बात है। Autoimmune disorder में क्या होता है, थोड़ा सा ये टॉपिक हम भी समझ लें, इस, इसके सवाल बहुत सारे आते रहते हैं और मेडिकल में तो इसका कोई बिल्कुल हाथ खड़े कर देते हैं Autoimmune disorder में। क्या होता है Autoimmune disorder में कि आप हमारे शरीर की जो रोग प्रतिरोधक कोशिकाएं हैं, इम्यून सेल्स, वो हमारे अपने शरीर के अगेंस्ट लड़ने लगती है। इम्यून सेल्स का काम क्या है कि बाहर से कोई बैक्टीरिया आया, फंगस आया, वायरस आया, तो उससे वो लड़े और उनको इन्फेक्शन ना करने दे, उनको हमारे अंदर गड़बड़ी ना करने दे।
जैसे हमारे हमारे पुलिस होते हैं, आर्मी होती है, वो अगर कोई टेररिस्ट हैं या बॉर्डर पे हैं तो उनको वो रोकते हैं, मारते हैं, उनको अंदर नहीं आने देते, अगर अंदर आ गए तो उनको फैलने नहीं देते। अगर ऐसा हो जाए कि हमारे अपने लोग अपने लोगों को मारने लग जाए तो क्या कंडीशन होगी? बिल्कुल कंफ्यूजन हो जाएगा और प्रॉब्लम हो जाएगी। हमारे शरीर में वैसा हो जाता है। यहां पर मेडिकल साइंस हाथ खड़े कर देता है और बोलता है कि इसका कोई इलाज नहीं है। अगर हम समझें नेचुरल नेचुरल हेल्थ को, तो इसमें एक बड़ा कारण है टॉक्सिन। हमारे शरीर में जो गंदगी जमा हो जाती है वो गंदगी कंफ्यूजन करती है। तो आपको डिटॉक्स सीखना है। डिटॉक्स अपने आप एक बहुत बड़ा टॉपिक है। डिटॉक्स के बारे में अच्छे से समझे। डिटॉक्स का हम डिटॉक्स पे एक्सक्लूसिव सेशन यहां पर हम प्लान करेंगे, क्योंकि डिटॉक्स एक बहुत बड़ा टॉपिक है। दर्जनों तरीके हैं डिटॉक्स करने के। सबसे मुख्य जो है डिटॉक्स करने का वो है इंटरमिटेंट फास्टिंग, यानी कि सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं करना। अगर आपकी आदत अभी नहीं है तो आप पहले कम करें, क्वांटिटी कम कर दें या लाइट लें, सूप वगैरह लें या सिर्फ सब्जी लें, और फिर धीरे धीरे आप भोजन बंद करें। सूर्यास्त तक सात बजे तक, छह बजे तक भोजन को लेना है। आठ घंटे के विंडो में, मान लीजिए अगर सुबह दस बजे आपने कुछ ब्रेकफास्ट लिया तो फिर शाम में छह बजे तक, सात बजे तक ही आपको लेना है। अगर आप अपने शरीर को पंद्रह घंटे, सोलह घंटे का रेस्ट देते हैं तो शरीर अपनी क्लीनिंग खुद से करता है। यह सबसे आसान और सबसे पावरफुल तरीका है बॉडी को डिटॉक्स करने का। वैसे तरीके बहुत सारे हैं, हम कभी भविष्य के सेशन में बात करेंगे। तो डिटॉक्स करें, एक बात तो ये है। दूसरी बात आपको यहां पे जो समझनी है Autoimmune disorder में, SLE और कोई भी Autoimmune disorder है उसमें यह काम आएगा। हार्ट ब्रेन कोहरेंस, ये बहुत अच्छा पॉइंट है। अगर आप कॉपी पेन लेकर बैठे हैं उसे लिख लें। हार्ट ब्रेन कोहरेंस क्या होता है? हार्ट ब्रेन कोहरेंस कि जो आपका दिल सोचता है, हार्ट, आपका दिमाग भी वही सोचे, उसी डायरेक्शन में सोचे। क्या होता है, अगर समझिए कि ऐसा हो, कोई घोड़ा गाड़ी हो, एक घोड़ा एक अलग डायरेक्शन में जाए और दूसरा घोड़ा अलग डायरेक्शन में जाए, तो क्या होगा? कोई कंपनी है जहां पे दो डायरेक्टर हैं, एक डायरेक्टर कुछ और डिसीजन ले, दूसरा डायरेक्टर कुछ और डिसीजन ले, क्या होगा? बिल्कुल कंफ्यूजन वाली स्थिति हो जाएगी, कोई प्रोग्रेस नहीं होगा। हार्ट ब्रेन कोहेरेंस, जो आपका दिल सोच रहा है वही दिमाग भी सोचे, तो आपस में जो सामंजस्य है वो डिस्टर्ब हो गया है, तो कंफ्यूजन वाली स्थिति से बॉडी कंफ्यूज होता है और Autoimmune हो जाता है। तो आपको जीवन में ध्यान को अपनाना है। ध्यान के अपनाते हुए जब हम अपनी सांसों को महसूस करते हैं, मन को शांत करते हैं, तो धीरे-धीरे ना आपकी लाइफ में क्लैरिटी बढ़ती है। ये meditation से हीलिंग कैसे होती है, ये हमें बारीकियों को समझना है। Autoimmune disorder में हमें हार्ट ब्रेन कोहेरेंस डेवलप करना है कि आपके पास मन में जब शांति आती है तो ये स्पष्टता आए कि आपको जीवन में करना क्या है, कैसे करना है, क्या करना है, कौन सा स्टेप कब करना है। तो ये क्लैरिटी डेवलप होती है। जब मन शांत होता है, चित्त शांत होता है, तो आपको समझ में आता है कि किसका कितना महत्व है। तो यहां पर है कि अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनना आप सीखें, जिसको इंट्यूशन कहते हैं, जिसको सिक्स्थ सेंस कहते हैं। आपके दिल की आवाज, हार्ट और ब्रेन में देखा जाए तो हार्ट इज मोर इंपॉर्टेंट। दिल क्या कहता है या आपकी आत्मा, अंतरात्मा क्या कहती है। तो ध्यान करते हुए या ऐसे भी आपको फील होगा कि मुझे क्या करना चाहिए। अपने दिमाग की कम सुने, अपने लॉजिकल माइंड की कम सुने, जो आपका इंट्यूशन से आता है उसको फॉलो करें। अगर आपका हार्ट और ब्रेन में कोहेरेंस है, एक हार्मनी है, तो आपका Autoimmune disorder ठीक हो जाएगा। मेडिकल वाले बोलेंगे ठीक नहीं होता है, उनकी बातों को किनारे रखिए। उनके अप्रोच में ठीक नहीं होता है, मेडिसिन से ठीक नहीं होता है। अगर आप अपने माइंड पर काम करते हैं, अगर आप डिटॉक्स पे काम करते हैं तो ठीक होता है। डिटॉक्स करें, इंटरमिटेंट फास्टिंग करें और हार्ट ब्रेन कोहेरेंस पे काम करें। ये है SLE के रिगार्डिंग। जो माउथ अल्सर के लिए बात की है, कही है आपने, उसके लिए मैं आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे हाथ में होता है पी सी सिक्स, मैं भी आपको वो दिखा देता हूँ। वो P C six acupressure point आप दिन में बार बार हर दो से तीन घंटे पर दबाया करें। अगर P C six P C six acupressure point को अगर ठीक से रेगुलरली दबाया जाए तो ये माउथ अल्सर को, माउथ अल्सर बेसिकली जो हमारे शरीर में पृथ्वी प्राण की कमी हो जाती है उसके वजह से होता है। पृथ्वी प्राण, दो तरह के प्राण की हम बात करते हैं यहां पर। जो हमारे भीतर शरीर में जो भोजन है वो पृथ्वी ऊर्जा और सूर्य ऊर्जा, इन दो को लाने में मदद करता है। ध्यान करते हुए जब हमारा चित्त जब शांत हो रहा है तो धीरे-धीरे आप इस काबिलियत पे पहुंचेंगे कि आपको जब प्राण ऊर्जा जब अधिक समझ में आए तो आप उनको अपने शरीर में डायरेक्ट ले सकते हैं। तो पृथ्वी प्राण को बेसिकली बढ़ाना है। पृथ्वी प्राण की कमी से अल्सर हो रहा है तो हमारी कलाई में, कलाई से दो अंगुल पूछे पीछे ये पीसी सिक्स एक्यूप्रेशर पॉइंट है, दोनों हाथों में इसका आप मसाज करें, इससे आपको माउथ अल्सर को ठीक करने में हेल्प हो गई। तो अब चलते हैं अगले सवाल पर।
सर एक क्वेश्चन है, ध्यानी की बेटी जिनकी उम्र 18 साल है, ऑटिस्टिक और इनइंटेलिजेंट डिजीज है, जिसके कारण वो जो नॉर्मल कार्य भी है वो नहीं कर पाती।
ध्यानी की बेटी, इनकी उम्र 18 साल है, ऑटिस्टिक और इन इंटेलिजेंट डिसीज है, जिसके कारण वो जो नॉर्मल कार्य भी है वो नहीं कर पाती। उनको होम्योपैथिक का ट्रीटमेंट भी चल रहा है जिससे उनको कोई ज्यादा फायदा नहीं आया।
उनको होम्योपैथिक का ट्रीटमेंट भी चल रहा है जिससे उनको कोई ज़्यादा फायदा नहीं आया, तो ये आपसे राय लेना चाह रही हूँ।
तो ये आपसे राय लेना चाह रहे हैं।
जो मेन इश्यू है हम उस पर सिर्फ फोकस करें, सिर्फ हम उसके बारे में बात करें। ऑटिस्टिक, ऑटिज्म है, फिर से बताएं क्या है
ऑटिस्टिक,
ऑटिस्टिक?
यस
ओके, अपना अपना वो केयर खुद से नहीं कर पाती हैं।
जी, जो डेली काम है वो भी प्रॉपरली नहीं कर पाती है।
हाँ, मतलब ब्रेन का डेवलपमेंट नहीं हुआ है।
यस, जो एक इंटेलिजेंट होते हैं बच्चे में वो भी डेवलप नहीं है।
देखिए देखिए कभी कभी कुछ कुछ बच्चों में ऐसा हो जाता है।
देखिए कभी कभी कुछ बच्चों में।
तो यहाँ पे हमें समझना है कि आपको उसके ब्रेन पर प्राण ऊर्जा को बढ़ाना है, है ना। आप जो आप ध्यान में बैठते हैं, दिन में दो बार ध्यान में बैठना चाहिए। हीलिंग पर्पस से अगर आपको करना है तो दो बार कम मस्ट है, कंपलसरी है। एक एक घंटा बैठे तो वो सबसे अच्छा है, ज़्यादा ही बैठे तो अच्छा ही हो, हेल्प ही करेगा। ध्यान के बाद जब आपका एक घंटे का ध्यान हो चुका हो, उसके बाद आप उस बच्चे के जाएं, उसके सिर पर हाथ रखें और आप प्रार्थना करें डिवाइन से कि इस बच्ची का हेल्प करें, इस बच्ची के ब्रेन का डेवलपमेंट हो। देखिए धैर्य, ऑटिज्म, ऑटिज्म के केस में जहाँ पे मेंटल डेवलपमेंट नहीं हुआ है, पेरेंट्स को बहुत धैर्य रखना होता है। धैर्य आपके अंदर विकसित हुआ भी होगा, ये सिचुएशन एक ऐसी है, आपको धैर्य और ज़्यादा रखना है और इस धैर्य का, धैर्य के साथ साधना को अपनाना है, ध्यान को अपनाना है। ध्यान के अभ्यास के बाद आप बच्ची के सिर पर सिर रख, हाथ रखें। जब बच्ची सो रही हो तब सिर पर हाथ रखकर थोड़ा ध्यान में बैठें और प्रार्थना करें। जब आपका ध्यान अच्छा हो गया हो, जब आपको प्राण ऊर्जा फील होने लग जाती है, तो फिर आप कल्पना के माध्यम से भी ऊर्जा पहुंचा सकते हैं। मतलब कि आप अपने ध्यान के बाद, देखिए ध्यान के दौरान कोई एनर्जी ट्रांसफर करने का कोशिश नहीं करना है, इस बात की बारीकियों को समझना है। तभी जब आपके पास भरपूर ऊर्जा है तब आप कर सकते हैं। अपने ध्यान के अभ्यास के बाद पांच मिनट के लिए एक्सक्लूसिव समय देना है हीलिंग पर्पस में। तो अगर आपको एनर्जी फील हो रही है तब आप डिस्टेंट रिमोट हीलिंग भी कर सकते हैं विजुअलाइजेशन के माध्यम से। कल्पना करना कि वो बच्ची आपके पास सो रही है, उसके ऊपर आप हाथ रखे हुए हैं और आपके हाथों से दिव्य ऊर्जा, स्पिरिचुअल रियलिटी वीडियो आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो pmc Hindi यूट्यूब पर, pmc Hindi पर हमारे स्पिरिचुअल रियलिटी वीडियो को देख लीजिए। ध्यान में ऊपर से एनर्जी उतरती है, तो वो एनर्जी अगर आप हाथों को सिर पर रखते हैं तो एनर्जी स्वतः जाती है। अगर ऊर्जा को फील हो रही है, अगर ढेर सारी ऊर्जा आ रही है तो आपके कल्पना करने से भी वो ऊर्जा बहने लग जाएगी। ऊर्जा जहां जरूरत है वहां जाएगी। ऊर्जा हाई लेवल से लो लेवल की ओर फ्लो करती है। तो पांच मिनट के लिए आपको सिर पर हाथ रखना है जब बच्ची सो रही हो या अपने ध्यान के अंत में। और आपको एक्यूप्रेशर में सभी उंगलियों के जो टिप्स होते हैं वो सिर से जुड़े होते हैं, हेड। तो उस बच्ची के हाथ की दस उंगलियां और पैर की दस उंगलियां, सभी उंगलियों के टिप्स को आपको दबाना है। एक्यूप्रेशर के अंदर, सुजोक के अंदर ये चीज आती है। दिन में तीन बार आप इसको दबाएं, उसे भी सिखाएं। अगर वो सीख लेती है, करती है, तो खुद से वो अपना हेल्प करना शुरू कर लेगी। प्यार से, धैर्य से सिखाने की कोशिश करें। हाथ से उसके दबाएं सभी उंगलियों के टिप्स को, और इन उंगलियों के टिप्स पर आपको लाल रंग लगाना है। स्टेशनरी स्टोर से रेड कलर का मार्कर आप ला सकते हैं, परमानेंट मार्कर, और सभी उंगलियों के टिप्स पर आपको लाल रंग लगाना है। जो लाल रंग होता है वो ब्लड फ्लो को बढ़ाता है। जब रक्त का प्रवाह, ब्लड बढ़ेगा टिप्स की ओर, हेड की ओर, तो डेवलपमेंट थोड़ा थोड़ा होना शुरू होगा। थोड़ा धैर्य रखने की बात है। आप इसको तीन महीने जो बातें वही है इसको शिद्दत से, नियम से कीजिए और उसके बाद फिर आप फीडबैक दें, जरूर फायदा होगा।
आपके आप आप बोल कर भी अपने सवाल को पूछ सकते हैं।
बोल कर भी सवाल को पूछ सकते
अपने अपने सवाल को आपको कॉन्साइज रखना है, टू द पॉइंट पूछना है, उम्र और जेंडर जरूर बताना है, तो फिर हम आपके आपको बारी बारी से अनम्यूट करके हम आपके सवालों को ले सकते हैं।
अपने सवाल को।
आपको बस अपने ऑडियो को रखने की ज़रूरत है, वीडियो की ज़रूरत, आपकी वीडियो की ज़रूरत नहीं है। जिनके हैंड रेज हैं उनको मैं अब अनम्यूट कर रहा हूं, आप अपने सवाल पूछिए।
गुड
गुड इवनिंग सर, मैं रूपाली हूँ रूपाली घोष 44 मेरा एज है, फीमेल तो हूँ।
हूँ रूपाली बोस, 44 मेरा एज है, मैं फीमेल तो हूँ। मेरा जो प्रॉब्लम है सर, मेरा Digestion का बहुत प्रॉब्लम है, बहुत साल से ये चल रहा है।
मेरा जो प्रॉब्लम है सर, मेरा Digestion का बहुत प्रॉब्लम है, बहुत साल से ये चल रहा है।
मैं 13 इयर्स रेगुलर meditation में हूँ, मैं करती हूँ रेगुलर meditation.
मैं थर्टीन इयर्स रेगुलर meditation में हूँ, मैं करती हूँ रेगुलर meditation.
आजकल जो हुआ है सर, बहुत सालों से मेरे शाम को 6 बजे 5 बजे मेरा वॉमिटिंग होता है, ये रेगुलर हो गया।
आजकल जो हुआ है सर, बहुत सालों से मेरे शाम को छः बजे पाँच बजे मेरा वॉमिटिंग होता है, ये रेगुलर हो गया।
तो 15 डेज हो गया, 15 कि 20 ऐसे डेज हो गया।
तो फिफ्टीन डेज हो गया, फिफ्टीन ट्वेंटी ऐसे डेज हो गया।
मैंने बहुत बहुत अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट किया, बहुत कुछ किया कि ये खाना नहीं खाना है, ये खाना नहीं खाना है।
मैंने बहुत बहुत अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट किया, बहुत कुछ किया कि ये खाना नहीं खाना है, ये खाना नहीं खाना है।
मैं तो वेजिटेरियन हुई, मैं स्पाइसी खा, खाना खा नहीं सकती हूँ।
मैं तो वेजिटेरियन हुई, मैं स्पाइसी खा, खाना खा नहीं सकती।
तो आजकल मैं क्या करती हूँ, सुबह फ्रूट्स लेती हूँ, दोपहर में एक एप्पल लेती हूँ और रात को एक रोटी ले ले रही हूँ।
आजकल मैं क्या करती हूँ, सुबह फ्रूट्स लेती हूँ, दोपहर में एक एप्पल लेती हूँ और रात को एक रोटी ले ले रही हूँ।
इसमें मेरा वॉमिटिंग बंद हो गया।
इसमें मेरा वॉमिटिंग बंद हो गया।
15 से 20 डेज मैंने वॉमिटिंग नहीं किया।
फिफ्टीन से ट्वेंटी डेज मैंने वॉमिटिंग नहीं किया।
और ऐसे जब दोपहर में मैं सब्जी के साथ, हम लोग बंगाली है तो राइस खाते हैं दोपहर में, तो सब्जी के राइस के साथ जब मैं सब्जी दाल खाती हूँ तो एक घंटे के बाद ही मुझे पता चल जाता है कि मेरा डाइजेस्ट नहीं हुआ।
और ऐसे जब दोपहर में मैं सब्जी के साथ, हम लोग बंगाली है तो राइस खाते हैं दोपहर में, तो सब्जी के राइस के साथ जब मैं सब्जी दाल खाती हूँ तो एक घंटे के बाद ही मुझे पता चल जाता है कि मेरा डाइजेस्ट नहीं हुआ और ये जो नॉस्ट्रल है इसमें बहुत गर्मी लगता है, बहुत झांझ जो होता है ना ऐसा फील होता है, तो मुझे पता चल जाता है कि हाँ मेरा डाइजेस्ट नहीं हुआ।
और ये जो नॉस्ट्रल है इसमें बहुत गर्मी लगता है, बहुत झांझ जो होता है ना ऐसा फील होता है, तो मुझे पता चल जाता है कि हाँ मेरा डाइजेस्ट नहीं हुआ। तो मैं वॉमिटिंग कर देती हूँ, फिर मैं फ्रेश हो जाती हूँ, मेरा कोई मेडिसिन लेना नहीं पड़ता है।
तो मैं वॉमिटिंग कर देती हूँ, फिर मैं फ्रेश हो जाती हूँ, मेरा मेडिसिन लेना पड़ता है।
मुझे वॉमिटिंग करना ही है।
मुझे वॉमिटिंग करना ही है और वॉमिटिंग में जो है कुछ खाना नहीं खाना नहीं आते हैं, स्ट्रेट एक वाटर आते हैं जिसमें बहुत क्या बोले, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स होता है ना स्पाइसी, उस टाइप का वॉमिटिंग होता है, कुछ खाना नहीं, एक भी दाना नहीं वो रेगुलर हो गया मेरा सिस्टम में।
और वॉमिटिंग में मैं जो है कुछ खाना नहीं खाना नहीं आते हैं, स्ट्रेट एक वाटर आते हैं जिसमें बहुत आ, क्या बोले, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स होता है ना स्पाइसी, उस टाइप का वॉमिटिंग होता है। कुछ खाना नहीं, एक भी दाना नहीं उसमें होता है, वो रेगुलर हो गया मेरा सिस्टम में। तो आप मुझे बताएं कि मैं क्या करूं।
तो आप मुझे बताएं कि मैं क्या करूं।
और खाना, आजकल खाना मैं फ्रूट्स ले रही हूँ, इसीलिए मैं वीक भी फील कर रही हूँ, क्योंकि छह बजे इसके बाद ही मुझे बहुत थकान लग रहा हूँ।
और खाना, आजकल खाना मैं फ्रूट्स ले रही हूँ, इसीलिए मैं वीक भी फील कर रही हूँ, क्योंकि छः बजे इसके बाद ही मुझे बहुत थकान लग रहा हूँ।
मैं जब meditation में मैं रेगुलर सुबह तो करती हूँ, दोपहर में भी करती हूँ, मैं टीचर हूँ तो अभी छुट्टी है तो दोपहर में बारह से साढ़े बारह करती हूँ और अभी सात से आठ बजे मैं रेगुलर meditation करती हूँ।
मैं जब meditation में मैं रेगुलर सुबह तो करती हूँ, दोपहर में भी करती हूँ, मैं टीचर हूँ तो अभी छुट्टी है तो दोपहर में बारह से साढ़े बारह करती हूँ और अभी सात से आठ बजे मैं रेगुलर meditation करती हूँ।
तो इस टाइम जब meditation करती हूँ ना तो मुझे नींद में मुझे लगता है कि मैं ये करने के बाद ही सोना पड़ता है, लेकिन वो तो पॉसिबल नहीं इतना कम समय में इतना जल्दी सोने का, तो मैं वीक फील कर रही हूँ सर।
तो इस टाइम जब meditation करती हूँ ना तो मुझे नींद में मुझे लगता है कि मैं ये करने के बाद ही सोना पड़ता है, लेकिन वो तो पॉसिबल नहीं इतना कम समय में इतना जल्दी सोने का, तो मैं वीक फील कर रही हूँ।
तो कैसे मैं
कैसे मैं।
धन्यवाद धन्यवाद रूपाली जी, आपके सवाल समझ में आ गए हैं।
धन्यवाद जी आपके
अपने सवालों को कंसाइज रखें, शॉर्ट रखें, टू दी पॉइंट पूछें। Digestion एंड वोमिटिंग इशू, देखिए Digestion का जब बात है, हमें समझना है हमारे शरीर के लिए मिलेट्स बहुत हेल्पफुल हैं। पांच तरह के मिलेट्स हैं, आप यूट्यूब पर गूगल पे डालेंगे आपको पांच मिलेट्स के बारे में डिटेल आ जाएगा। इन मिलेट्स की खिचड़ी खाना शुरू करें आप। डॉक्टर खादर वली कर्नाटक के हैं, वो मिलेट्स का प्रचार बहुत कर रहे हैं। मिलेट्स आर सुपर फूड्स, मैंने भी अपने पेशेंट्स पे कई लोगों पर ट्राई किया है, मिलेट्स से बहुत हेल्प होता है। Digestion का मामला जो है बेसिकली थोड़ा सा हम समझ लें, हमारे भोजन में ना फाइबर कंटेंट होता है, फाइबर्स, और अगर हेल्दी फाइबर्स हो, सॉल्युबल टाइप के फाइबर हो, तो मिलेट्स में वैसे फाइबर होते हैं जो हमारे पेट में जो माइक्रोबायोम है, बैक्टीरियाज, उनको प्रोपोर्शन रेशियो, उनके टाइप को बैलेंस रखता है, ठीक रखता है। तो मिलेट्स आप लेना शुरू करेंगे तो इससे आपको हेल्प होना शुरू होगा। मिलेट्स की खिचड़ी ले सकते हैं, मिलेट का खमीर ले सकते हैं। यूट्यूब पे आप वीडियो देखिएगा, आपको बहुत सारा मिल जाएगा। और जो वोमिटिंग की बात है, जो वीकनेस की बात है, उसके लिए मैं बारी बारी से आपको बताता हूँ। पहले हम वोमिटिंग की बातों को समझ लेते हैं। हमारी कलाई पर एक्यूप्रेशर पॉइंट है पीसी सिक्स, पेरिकार्डियम सिक्स। कलाई पर, कलाई से तीन अंगुल पीछे, इस तीन अंगुल के पीछे सेंटर में, चौड़ाई से सेंटर, इस एक्यूप्रेशर पॉइंट को दोनों हाथों में आपको दो दो मिनट के लिए दबाना है, हर तीन से पांच घंटे पर। और यहां पर जो माइंडसेट करने की बात है कि आपको अपने जीवन में जो उल्टी होती है, इसमें क्या है, शरीर एक्सेप्ट नहीं कर रहा फूड को, तो इसका जो मेंटल एनालॉग है, मानसिक कारण है, हमें अपने जीवन में स्वीकार भाव को बढ़ाना है, ठीक है। तो pericardium six PC six acupressure point को मसाज करते हुए आपको यह अफर्मेशन बोलना है, मैं अपने जीवन को स्वीकार करती हूं। आप इन मुख्य अफर्मेशंस को लिख लें। मैं अपने जीवन को स्वीकार करती हूं। पहले स्वीकार करना है, फिर पूरी तरह से स्वीकार करना है। मैं अपने जीवन को पूरी तरह से स्वीकार करती हूं। मैं अपने जीवन को हंड्रेड परसेंट स्वीकार करती हूं। मैं अपने लाइफ के हर एक पर्सन को स्वीकार करती हूं। मैं अपने लाइफ के हर एक सिचुएशन को स्वीकार करती हूं। मैं स्वयं को स्वीकार करती हूं। मैं जिंदगी को स्वीकार करती हूं।
तो जब आप स्वीकार का अफर्मेशन करेंगे, आपके माइंड में, आपके सबकॉन्शियस माइंड में स्वीकार का एटीट्यूड, एक्सेप्टेंस का एटीट्यूड बढ़ेगा और आप राइट फूड यानी कि मिलेट्स ले रहे हैं तो इससे आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व हो जाएगा। और अपने नाभि चक्र को बैलेंस करने का भी आप समझें और उसको किया करें। नाभि चक्र को बैलेंस करने के लिए हमें अपने पैर में और तलवे में सेंटर को दबाना चाहिए। आप, आपका जो पैर का जो तलवा है उसका जो सेंटर है उसको आप रेगुलर दबाएंगे तो उससे भी नाभि बैलेंस होती है। नाभि बैलेंस रहना बहुत ज़रूरी चीज़ है हमारे पेट को ठीक रखने के लिए, नाभि चक्र का सेंटर में होना। तो हम अपने कलाई के सेंटर को दबाएं और पैर के, से, के सेंटर को दबाएं गोल गोल, तो उससे हमारी नाभि सेंटर में रहेगी। तो आप इतना आप करेंगे आपको हेल्प होना शुरू हो जाएगा। इसे आप रेगुलर करें एक महीने, उसके बाद हमें हमारे pmc यूट्यूब चैनल पे हमें फीडबैक भी दें या हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी आप फीडबैक दे सकते हैं। अब हम अगले सवाल पे चलते हैं। आकृति जी सवाल सवाल पूछिए।
हेलो सर। हेलो नमस्ते।
जी जी पूछे पूछे सवाल सवाल पूछे।
सर मेरा ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास है और मेरे साथ एक प्रॉब्लम है शरीर में। मैं लगभग डेढ़ साल से ज़्यादा हो गए मेरे meditation करते हुए, मैं जुलाई 2020 से कर रही हूँ और मेरे शरीर में ना ब्लड बनता ही नहीं है। मतलब चार पाँच छः साल से ऐसा एक पता नहीं क्या हो गया है, बहुत ट्रीटमेंट भी ली, ब्लड नहीं बनता है। पाँच छः
अपना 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 सवाल डायरेक्ट पूछें और हम और हम आगे आगे बढ़ते हैं। कई लोग सवाल कई लोग सवाल का इंतजार कर रहे हैं। जी, टू द पॉइंट सवाल पूछे, ब्लड नहीं बन रहा है, और कोई समस्या समस्या है
भी है।
भूख भूख लगती है ठीक से?
भूख लगती है, अब तो लगती है। एक टाइम ऐसा था जब भूख कभी लगती ही नहीं थी, बिल्कुल महसूस ही नहीं होती।
ठीक है, ठीक है, धन्यवाद। धन्यवाद। देखिए देखिए टू द पॉइंट सवाल पूछेंगे तो अधिक लोगों को हेल्प हो पाएगा। आपकी बात समझ में आ गई कि ब्लड नहीं बन रहा है। ब्लड के बनने की जो ब्लड के लिए हमारे शरीर में जो बोन मैरो होता है, बोन मैरो लंबे बोन्स के सेंटर में बोन मैरो होता है, उनका हेल्थ हेल्दी रहना जरूरी है। तो ब्लड बनने के लिए एक तो आपका भोजन अच्छा होना चाहिए, तो मिलेट्स एक अच्छा भोजन है। और जो एक्यूप्रेशर पॉइंट के बारे में ज़्यादा ज़्यादा मैं आपको बात कर लूँ, हमारे पैर में ये S P four acupressure point है। दोनों पैर में आप इस S P four acupressure point को रेगुलर रूप से मसाज किया करें। दिन में प-, तीन से पाँच बार दबाना है और साथ में एक्यूप्रेशर पॉइंट को दबाते हुए आपको एक्यू अफर्मेशन बोलना है, मेरे जीवन में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। ये एक अफर्मेशन ऐसा है जो बहुत और कंडीशन में भी काम आएगा। हम लाइफ जो ये जो यूनिवर्स है बेसिकली एक बिनोवोलेंट डिवाइन फोर्स के द्वारा गाइडेड है। हमें बिगर पिक्चर पता नहीं होता तो हमारे भीतर एक ऐसा माइंडसेट होता है कि मेरी लाइफ ठीक नहीं चल रहा है। आपको यह बोलना है, सोचना है, मेरे जीवन में जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अच्छे के लिए हो रहा है। तो इससे आपका माइंडसेट में बेहतर हो। S P four acupressure point करें और S P four acupressure point के साथ साथ आप S P nine acupressure point को भी कर सकते हैं। एस पी फोर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एस पी फोर के बाद एस पी नाइन है, हमारे पैर के घुटने पर अंदर की तरफ ये S P nine acupressure point होता है। इस एक्यूप्रेशर पॉइंट पे काफ़ी ज़्यादा दर्द आपको मिल सकता है, तो थोड़ा सावधानी से करेंगे, अपने आप को ज़्यादा तकलीफ नहीं देंगे। और दूसरे से अगर करवा रहे हो फिर तो सावधानी ज़्यादा बरतनी है। दोनों ही पैर में इस S P nine acupressure point को दबा, को दबाना है। दबाना, छोड़ना, टोन करना, दो तरह के एक्यूप्रेशर करने का ढंग आपने सीख लिया है। दबाएं छोड़ें तो वो टोन होता है, अगर लगातार दबाए रखें तो वो सिडेट होता है। तो टोन करना, दबाना, छोड़ना, मसाज करना ही ज़्यादा चलता है। एस पी फोर, एस पी नाइन पे आपको मसाज करना है। तो ये आप रेगुलर करेंगे तो आपका ब्लड बनने लग जाएगा। अपने अपने सवालों को आप चैट में लिख कर भी रखें तो इससे आपको अपने माइंडसेट में सोचने में आसानी होगी, नहीं तो फिर बोलने में अधिक समय लग जाता है। तो जो जिन लोगों ने सवाल चैट में लिखा है उनको मैं म्यूट करूंगा बारी-बारी से, जितना हमारे पास समय है। अगर, अगर आपके सवाल इस शो में अगर नहीं हम टैकल कर पाते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप पर लिख कर भेज दें, आपके सवालों को कभी ना कभी जरूर लिया जाएगा। तो और आप जब ये बात बताते हैं कि आप ध्यान कर रहे हैं, कौन सी डेट से कर रहे हैं, यो वो महत्वपूर्ण नहीं है, आप कर रहे हैं बस वो ठीक है। हेल्थ वाला पॉइंट पर ज़्यादा हम फोकस करें, टू द पॉइंट हम बात करें। तो संदीप जी, आपको अनम्यूट किया जा रहा है, अपना सवाल सवाल पूछे।
हाँ सर नमस्ते।
हाँ सर नमस्ते।
आ, मैं मेरा एज है थर्टी सेवन, मेरे को Constipation का प्रॉब्लम है।
अ, मैं मेरा एज थर्टी सेवन, मेरे को Constipation का प्रॉब्लम है।
मैंने आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी किया था, लेकिन मुझे टेम्पररी रिलीफ मिलता है, बाद में आ, फिर जैसे वैसे हो जाता है।
मैंने आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट भी किया था, लेकिन मुझे टेम्पररी रिलीफ मिलता है, बाद में अ, फिर जैसे वैसे हो जाता है।
वो धीरेन सर उनका सर इनका जो नेचुरोपैथी का जो टेक्निक है, मैंने वो भी अप्लाई किया था।
तो धीरेन्द्र सर का सर इनका जो नेचुरोपैथी का जो टेक्निक है, मैंने वो भी अप्लाई किया था।
वो <clears throat> एनिमा एनिमा पॉट में पानी डाल के साफ करने का, उसमें साफ हो जाता है इमीडिएटली, लेकिन फिर से उसके बाद जब खाना खाता हूँ फिर से वही हो जाता है मेरे साथ।
एनिमा एनिमा पॉट में पानी डाल के साफ करने का, उसमें साफ हो जाता है इमीडिएटली, लेकिन फिर से उसके बाद जब खाना खाता हूँ फिर से वही हो जाता है मेरे साथ।
और अभी तो अभी तो बहुत क्रॉनिक ये हुआ है मुझे।
और अभी तो अभी तो बहुत क्रॉनिक ये हुआ है।
मैं दो बार ही खाना खाता हूँ, सुबह और शाम में।
मैं दो बार ही खाना खाता हूँ, सुबह और शाम में।
बीच में अगर भूख लगती है तो कोई सलाद बिडाल खा लेता हूँ, बाहर का कोई खाना नहीं खाता हूँ।
बीच में अगर भूख लगती है तो कोई सलाद भी डाल खा लेता हूँ, बाहर का कोई खाना नहीं खाता हूँ।
बस
जी जी,
बस यही प्रॉब्लम है।
यही प्रॉब्लम है।
ठीक ठीक। <clears throat> अपने भोजन में अगर आप मिलेट्स का प्रयोग ला सकें तो ये अच्छा होगा। मिलेट्स का प्रयोग आप करना शुरू करें, उससे आपको हेल्प होगी। मिलेट्स के प्रयोग के अलावा यहाँ पर एक्यूप्रेशर पॉइंट को जो हमें समझ समझ लें, एक्यूप्रेशर पॉइंट Constipation में बहुत हेल्पफुल है और वो एक्यूप्रेशर पॉइंट है हमारे हाथ में L I four, large intestine four. Large intestine four हमारे पाम पर है, हथेली पर, डॉर्सम पीछे की तरफ। इस L I four acupressure point को आपको दोनों हाथों में, खासकर जब आपको बॉयल मूवमेंट का जब समय है, जब आपको जाना है टॉयलेट, उससे आप पाँच मिनट पहले आप दबाएं। बाएं हाथ में ज़्यादा, दोनों हाथ में दबाना है, बाएं हाथ में अधिक दबाना है। ये L I four, large intestine four, Hegu point बहुत अच्छा पॉइंट है Constipation के लिए। और यहाँ पर जो माइंडसेट की बात है, देखिए माइंडसेट को भी समझना, चेंज लाना पड़ेगा। ऑल डिजीज आर साइकोसोमेटिक, हर एक बीमारी मन से शुरू होती है। तो जब तक हम मन पे काम नहीं करें तब तक वो परमानेंट हीलिंग नहीं हो सकती। तो मन पे यहाँ पे जो काम है Constipation के मामले में, वो होता है अटैचमेंट का, नॉट लेटिंग गो। जो चीज की जरूरत नहीं रह गई, आप अपने कमरे में और अपने घर को देखिए की सफाई कीजिए। जो चीज का उपयोग आप एक साल से नहीं किए हैं, दो साल से नहीं किए हैं, उसको अपने घर से निकालें। घर को साफ करें, घर को हल्का रखें, घर में कम चीजें रखें, जितने जरूरी है, जो रेगुलर यूज होती हैं उनको रखें, जिनकी जरूरत नहीं होती है उनको भी हम अपने अपने लाइफ में रखे रहते हैं। ये जो माइंडसेट है वही बॉडी लेवल पे होता है और हमें Constipation हो जाता है। तो लेट गो का अटैचमेंट का एटीट्यूड सीखना है, छोड़ना सीखना है। लाइफ एक फ्लो है, अगर आप छोड़ते हैं, अपने आप को खाली करते हैं, तो फिर ब्रह्मांड अपनी नई ऊर्जा को भर सकता है, नयापन ला सकता है। तो L I four acupressure point को आप दबाएं, दोनों हाथ में दबाना है, बाएं तरफ अधिक दबाना है, और आप अपने लेट गो के एटीट्यूड को लाएं और भोजन में मिलेट की खिचड़ी लाना आप शुरू करें।
एक सवाल थोड़ा फन्नी सा आया है, लेकिन कंफ्यूजन दूर कर दें। ध्यान करते हुए उन्हें पता चला कि बाएं तरफ से श्वास ज़्यादा आती है, राइट साइड से श्वास कम आती है, ऐसा उन्हें लग रहा है। देखिए, हमारे शरीर में अपने, हमारे बॉडी का एक अपना इंटेलिजेंस है, जो उसके लिए ज़रूरी है वो अपने आप होता रहता है। अगर आपको कोई तकलीफ नहीं है, अगर आपको सांस की कोई तकलीफ नहीं है, अगर आपको कोई चक्कर की तकलीफ नहीं है, अगर कोई आपको मेजर तकलीफ नहीं है, तो अपने आप जो हो रहा है वो बिल्कुल परफेक्ट हो रहा है, उसे होने दीजिए। लेफ्ट से सांस चले, राइट से चले, उसमें आपको कुछ छेड़छाड़ करने की, बदलने की जरूरत नहीं है, बस उसको चुपचाप देखते रहिए। यह कोई बीमारी या डिजीज है ही नहीं। आज आपके कई सारे सवाल हमारे पास आए हैं। अगर आपके सवालों का जवाब आपको शो में नहीं मिले, परेशान नहीं होना है, हमारे व्हाट्सएप पर लिख के भेज दीजिए, आपको जवाब जरूर मिलेगा। और अगर कोई एक ही तरह के सवाल कई सारे इकट्ठे होते हैं तो हम उस पर एक्सक्लूसिव शो हम बनाकर उसके बारे में आपको बताया जाएगा। आपके सवाल कई सारे हैं और
सर एक क्वेश्चन आया है, एक ध्यानी लड़की है जो 18 साल की है, उसका हेयर फॉल बहुत ज्यादा हो रहा है, जिसके कारण वो मानसिक डिप्रेशन में भी है।
है जो अठारह साल की है, जिसका हेयर फॉल बहुत ज्यादा हो रहा है, जिसके कारण वो मानसिक डिप्रेशन में भी है। तो वो कह रही है कि मैं एक साल से meditation भी कर रही हूँ, फिर भी मुझे इसमें कोई फायदा नहीं हुआ, तो इसका सुझाव दीजिए।
तो वो कह रही है कि मैं एक साल से meditation भी कर रही हूँ, फिर भी मुझे इसमें कोई फायदा नहीं हुआ, तो इसका सुझाव दीजिए।
हमारे हमारे सोसाइटी के कुछ पैरामीटर्स ऐसे बन गए हैं जो थोड़े चिंतनीय हैं। हम कॉस्मेटिक पॉइंट को, कॉस्मेटिक चीज़ों को जो से ज़्यादा महत्व देने लग गए हैं। देखिए, हमें ध्यान उनका भी रखना चाहिए। हमारे शरीर में कोई भी अन्य नेचुरल है तो हम उसको ठीक कर लें, वो हमें करना चाहिए, हम कर सकते हैं, कर लेंगे। लेकिन फेस वैल्यू को, फिजिकल चीज़ों को एक ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ महत्व दे रहे हैं, इस पर थोड़ा सा इंटरनल आप कैसा फील करते हैं, कैसी नींद आती है आपको, आपको काम करने का, पढ़ने का मूड कैसा करता है, कितने एनर्जेटिक फील करते हैं, उन पर ज़्यादा हमें तवज्जो देना चाहिए। चलिए, लेकिन सवाल आया है तो उसके, उस पर भी आपको ज़रूर गाइडेंस दिया जाएगा। देखिए, हेयर फॉल जो है, जो बाल होते हैं, बाल को आयुर्वेद में कहा जाता है अस्थिमल, यानी कि उसका कनेक्शन अस्थि से, बोन से होता है। और बोन का कनेक्शन जो है वो हमारे शरीर में किडनी से होता है। तो आपको अपने इंटरनली किडनी ऑर्गन पर काम करने की जरूरत है, किडनी हेल्दी रहे। तो देखिए, जब यहाँ पर बात हो रही है कि आपका किडनी हेल्दी रहे, इसका ये मतलब नहीं है कि किडनी के लेवल पे कोई मेजर प्रॉब्लम है और आप ब्लड टेस्ट कराने जाएं। ब्लड टेस्ट कराने से चीजें पकड़ में आएंगी भी नहीं। यहां पर आपको समझना है कि कैसे किडनी ऑर्गन की नाड़ी को मजबूत किया जाए, उसकी ऊर्जा को बढ़ाया जाए। तो यहाँ पर ध्यान तो देखिए जरूरी है। ध्यान आप प्यार से समझाएं, बताएं अपने बच्चे को और वो ध्यान शुरू करें, थोड़ा थोड़ा शुरू करें। और ध्यान से मिलता जुलता एक एक अभ्यास है योग निद्रा का, वह भी किया जा सकता है, क्योंकि उसमें लेट कर करना होता है तो बहुत लोगों के लिए वो आसान होता है। तो योग निद्रा का अभ्यास शुरू कराएं, ध्यान का अभ्यास शुरू कराएं, ये जरूरी है। और इससे टेंशन भी कम होगा। टेंशन से, स्ट्रेस से भी बाल उड़ जाते हैं। तो अगर टेंशन कम होगा, स्ट्रेस कम होगा, तो यह भी हेल्प करेगा। तो ज़्यादा फोकस तो ध्यान पे रखें वो ही, और सिर्फ एक इशू को ना देखें। देखिए, कोई भी हेल्थ इशू आपको परेशान कर रहा है, अगर आप ध्यान के रास्ते पर आ जाते हैं तो आपको ये भविष्य में भी आपको हर तरह की स्वास्थ्य समस्याओं से बचा कर रखेगा। यह जो ध्यान है, ध्यान इतनी अच्छी चीज है कि आपको भविष्य में भी बहुत आपको फायदा होगा, हर हेल्थ कंडीशन से आप बचे रहेंगे। तो मैं आपको किडनी और किडनी के अलावा हमारा यूबी 57 दो एक्यूप्रेशर पॉइंट मैं आपको बताता हूं। दो एक्यूप्रेशर पॉइंट को करेंगे। ये आजमाई हुई पद्धति है, बहुत सक्सेसफुल पद्धति है, पद्धति है, बहुत लोगों को इससे फायदा होता है। एक तो आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट करना है अपने पैर में के सेवन, के सेवन और K five, K seven K five acupressure point आप समझें, और ये दाहिने पैर में करना है। अगर फीमेल है, अगर लड़की है तो दाहिने पैर में करना है। मेल और फीमेल में किडनी के एक्यूप्रेशर पॉइंट में साइड का फर्क पड़ जाता है। दाहिने पैर में के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट, जो एंकल टखना जॉइंट होता है उससे पीछे के थ्री है, किडनी थ्री है, और किडनी थ्री से दो अंगुल ऊपर kidney seven K seven acupressure point है। इस एक्यूप्रेशर पॉइंट को मसाज करना है दाहिने पैर में, राइट लेग। लेफ्ट लेग में भी कर सकते हैं, लेकिन लेफ्ट लेग में उतना हेल्पफुल वो नहीं है।
और दोनों हाथों के आखुन नाखून को रब करने का भी फायदा करता है, यह भी आपने शायद सुना होगा, लेकिन हम जो चीज़ें सिंपल होती हैं उन पर हम बहुत बार भरोसा नहीं कर पाते। किडनी के के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट के अलावा हम समझ लें बी एल फिफ्टी सेवन या इसको यू बी फिफ्टी सेवन भी बोलते हैं, हमारे पैर में काफ मसल्स पीछे की तरफ से जो पिंडलियों पिंडलियों का मसल है, काफ मसल्स है, उसके सेंटर में ये B L fifty seven acupressure point होता है। दोनों पैर में आपको ये B L fifty seven acupressure point को दबाना है, एक बार में दो मिनट, ऐसा दिन में तीन से पांच बार। B L fifty seven acupressure point दबाएंगे, के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट दबाएंगे in right leg. B L fifty seven दोनों पैर में करना है और अपने हाथों में जो नाखून होते हैं उन नाखून को आपस में रब करना। देखिए चीजें सिंपल से दिखती हैं लेकिन ये इफेक्टिव है। वास्तव में ये जो ये सुजोक है और सुजोक में हमारा जो फिंगर है वो हमारी पूरी बॉडी को रिप्रेजेंट करता है, जो नेल है वो हमारे स्काल्प को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जब हम नाखून को, चारों नाखून को आपस में मिलाकर जब हम ऐसे रब करते हैं तो ये एक तरह से स्काल्प मसाज जैसा फंक्शन हो रहा है। तो इससे हेड रीजन में ऊर्जा का प्रवाह, ब्लड का प्रवाह बढ़ता है। अगर स्काल्प रीजन में ब्लड फ्लो अच्छा हो, एनर्जी फ्लो अच्छा हो, तो बाल नहीं झड़ेंगे। तो इन सभी चीज़ों को आप, आप आजमाएंगे तो बहुत आसानी से आपकी, आपका ये ठीक हो जाएगा।
सर एक क्वेश्चन है।
ध्यान परिवार का जिसका ज्यादा कमर में दर्द है और जब ज्यादा तो जो उसका ये हेडेक है वो ज्यादा बढ़ जाता है। उसके पिता ने क्वेश्चन किया।
सवाल सवाल कृपया रिपीट करें रेणु जी।
जी।
नमस्कार सर, हमारा एक क्वेश्चन रहा है कि मेरा सेंट्रल जो है वो 380 पर है और जो बीपी है वो हायर रेट पर है और meditation करते हुए भी मेरा जो कोलेस्ट्रॉल है वो बहुत हाई है, तो जो कोलेस्ट्रॉल है हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं?
देखिए देखिए कोलेस्ट्रॉल जितना बड़ा इशू दुनिया में है बोला जाता है उतना बड़ा इशू नहीं है, इस बात को आप समझें। अपने भोजन में थोड़ी सी सात्विकता लाएं, थोड़ा ऑयल का कंजम्पशन थोड़ा कम करें, ठीक है। तेल की जगह पे आप घी का सेवन करें, घी हमारे स्वास्थ्य के लिए ज़्यादा अच्छा है। तेल और खासकर जो रेफ्रिज जो रिफाइन यूज होता है उसका यूज ना करें या कम से कम करें।
जो कोलेस्ट्रॉल का पॉइंट है वो एल आई इलेवन है। ये L I eleven B P के लिए भी काम आता है, कोलेस्ट्रॉल के लिए भी काम आता है। हमारी कलाई पर जब हम अपने हाथ को 90 डिग्री पर रखें या पूरी तरह से फोल्ड कर लें तो हमारे अंगूठे के बाद की जो उंगली है उसके सीधे में ये एल आई इलेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट आता है। इसे सिडेट करना है। सिडेट करने की बात को गौर से समझ लें, यहाँ पर लगातार दबाव देना है। ज़्यादातर जगहों पे मसाज करना आ रहा था कि आप, आप वहाँ पे अप एंड डाउन या आगे पीछे या गोल गोल मसाज दे कर रहे थे। यहाँ पे आपको मसाज नहीं करना है, यहाँ पर आपको लगातार दबाव देना है। ये बारीक अंतर आप समझ लें। अगर ठीक से हम एक्यूप्रेशर करेंगे तो ही हम फायदा ले पाएंगे, नहीं तो फायदा नहीं होगा। L I eleven acupressure point को सिडेट करना है, लगातार दबा के रखना है दोनों हाथों में। और इस पॉइंट पर काला रंग लगाने से भी सिडेशन होता है, कोलेस्ट्रॉल में कमी आती है और अगर बीपी हो तो बीपी भी ठीक होता है। कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम आगे बढ़कर बीपी के रूप में भी प्रकट होती है। तो एल आई इलेवन को सिडेट करने से कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।
नमस्ते सर, हमारा आखिरी प्रश्न है आरती चौहान से। ओवरी सिस्ट की जो तकलीफ है उसकी वजह से मैं अपनी नॉर्मल जिंदगी में नहीं जी पाती, तो कैसे हम इससे बाहर आ सकते हैं?
ओवरी सिस्ट एक, एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम हो गई है और यहाँ पे बात समझें कि हमें अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस लाना है, अपने सेडेंटरी अपने लाइफ को ना रहने दें। हम हमने अपने सोने की व्यवस्था को गड़बड़ कर लिया है, हम ज़रूरत से ज़्यादा हम बैठे रहते हैं, हम वॉक कम करते हैं, हम आराम तलब ज़्यादा हो गए हैं। जब जागो तब सवेरा। चलिए अपने लाइफ को एक्टिव बनाइए, थोड़ा घूमिए फिरिए, चलिए। जब भी पैदल चलने का मौका आए जरूर पैदल चलें। हम अपनी लाइफ को अपने लाइफ को एक्टिव रखेंगे। और आपको योगा में, योगासन में एक आसन है वृक्षासन, उसका अभ्यास करना है। वृक्षासन का छोटा सा इमेज आप देख पा रहे होंगे। खड़े होकर अपने पैर को तलवे से दूसरे थाई पे लगाना होता है। यूट्यूब पे आप वीडियो देख लीजिएगा, नाम आप ध्यान रख लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। इस वृक्षासन का अभ्यास पाँच पाँच मिनट सुबह शाम किया करें। और एक्यूप्रेशर पॉइंट में हमारे बाएं पैर में ध्यान रखिए, बायां पैर का ही सिर्फ यूज करना है। यहाँ पर के सेवन और एस पी सिक्स दो एक्यूप्रेशर पॉइंट है, इनको आपको मसाज करना है। हमारा जो एंकल बोन होता है अंदर की तरफ से, उससे चार अंगुल ऊपर S P six acupressure point है और उससे थोड़ा सा पीछे और नीचे के सेवन एक्यूप्रेशर पॉइंट है। इन दोनों को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप दबाएंगे तो जिनको सिस्ट की प्रॉब्लम है उनको दर्द जरूर मिलता है। तो अगर दर्द मिल जाए तो आपको उसे रोज दबाते हुए उस दर्द को जाने देना है। और माइंडसेट में देखिए चेंज लाएं कि हमारा जो यहाँ पर जो मन का जो कनेक्शन है वो भी सिस्ट इज एक्यूमुलेशन, एक्टिवनेस रहेंगे, बहता, अगर जैसे हवा बहती है, पानी बहता है, अगर हम लाइफ में थोड़ा बहना सीखेंगे, थोड़ा एक्टिव होना सीखेंगे तो स्टैग्नेशन, ठहराव, रुकाव नहीं होगा। सिस्ट एनर्जी का रुक जाना है, ओवरी में पृथ्वी प्राण का, पृथ्वी की ऊर्जा का रुक जाना है। थोड़ा बहना सीखें, थोड़ा एक्टिव होना सीखें, इन सभी को अपनाएंगे तो आपका सिस्ट बहुत आसानी से ठीक हो जाएगा। ध्यान को जरूर अपनाएं। ध्यान की बारीकियों को समझते हुए हमारे pmc hindi पर आपको बहुत सारे प्रोग्राम मिलेंगे, अनुभव मिलेगा। समझिए बारीकियों को, अपनाइए। अगर आप ध्यान को ठीक से समझते हैं, चक्रों को ठीक से समझते हैं, नाड़ियों को ठीक से समझते हैं, अपने सबकॉन्शियस माइंड को ठीक से समझते हैं, तो स्वस्थ होना आसान है दोस्तों। जो सोसाइटी में बात फैली हुई है उस कंसेप्ट को हमें डिलीट कर देना है। घर बैठे आप सेल्फ हीलिंग कर सकते हैं। आपके जिन जिन मित्रों का सवालों का जवाब नहीं दे पाए हैं, आप हमारे सवाल हमारे व्हाट्सएप नंबर पे दे दें। आपको किसी भविष्य के सत्र में अगले शुक्रवार को या और किसी सत्र में आपको जवाब जोड़ दिया जाएगा। आज आपने ये प्रोग्राम देखा, हमारे YouTube पे हमारा फीडबैक दें और इस प्रोग्राम के बारे में अपने दोस्तों को बताएं, मित्रों को बताएं। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।